हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका वर्मा, पब्लिशर Spardha Prakashan, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। JPSC PT के छात्रों के अनुरोध पे हम आज से ये वीडियो की नई श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, ये जो परीक्षा होगी ये दो प्रश्न पत्रों की होगी। इसमें पेपर वन से दस क्वेश्चंस और पेपर टू से सौ क्वेश्चंस, यानी कि झारखंड राज्य से संबंधित एक सौ दस क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। आपको पता है कि प्रश्न पत्र दो में आ, सेक्शन प्रश्न पत्र दो में सेक्शन ए से पी तक वह सोलह भागों में विभक्त है और इस सभी सेक्शन में जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है, जो हमें लगता है कि इस एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, वो हम इस वीडियो में वो उस तरह की प्रश्नों की हमने श्रृंखला बनाई हुई है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो हमारा ये प्रयास है आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और मैं आपको एक और जानकारी देना चाहूँगी, मुझे उम्मीद है आप सबने BPSC PT की जो बुक है हमारे पब्लिकेशन की, Spardha पब्लिकेशन की, वो आपने ले ली होगी। जैसे ये है JPSC PT पेपर टू, ये इसका प्रैक्टिस वर्कबुक है जो ग्रीन और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में है। And next question, next book है JPSC PT, ये भी ग्रीन कलर की है, पेपर टू के लिए झारखंड राज्य विशेष पर ये गाइड है। तो ये प्रैक्टिस वर्कबुक है और ये गाइड है। दूसरी है JPSC PT के लिए पेपर वन, जो कि सामान्य अध्ययन है, इसमें ये प्रैक्टिस वर्कबुक है। और नेक्स्ट बुक भी है ब्लू कलर के कॉम्बिनेशन में, ब्लू एंड वाइट, ये JPSC PT पेपर वन सामान्य अध्ययन, ये उसकी गाइड है, ये आप जरूर लें। और ये हमारी इस सीरीज में जो ये आखिरी बुक है JPSC PT क्वेश्चन बैंक, इसमें पेपर वन और पेपर टू अब तक के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस विद आंसर्स इस बुक में दिए हुए हैं। तो मुझे उम्मीद है अब तक आपने ये बुक्स ले ली होंगी। अगर आपने नहीं ली है तो आप ये बुक्स किसी भी अपने नज़दीकी बुक स्टोर से जरूर लें, जो आपकी परीक्षा में आपको सफलता पाने के लिए काफ़ी उपयोगी होंगे। तो लेट्स स्टार्ट।
एक कहानीकार, उपन्यासकार, हास्य व्यंग्यकार तथा नाटककार के रूप में महत्वपूर्ण स्थान रखने वाले राधा कृष्ण का जन्म कब हुआ था? ए 18 सितंबर 1910, बी 5 नवंबर 1910, सी 15 जून 1912, डी 5 जुलाई 1917।
सही जवाब है ए 18 सितंबर 1910। राधा कृष्ण का जन्म कहाँ हुआ था? A Hazaribagh, B Jamshedpur, C Ranchi, D Dhanbad. सही जवाब है सी रांची। क्रांति साहित्य साधना करके क्रांति इतिहास में अपना नाम अमर करने वाले साहित्यकार सरवाराय गणेश देवस्कर का जन्म झारखंड के किस जिले में हुआ था? A Ranchi, B Palamu, C Dhanbad, D Deoghar. सही जवाब है डी देवघर। दैनिक हितवाद का संपादन किसने किया? A Radhakrishna, B Sakharam Ganesh Devaskar, C Shrikrishna, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी सखाराम गणेश दवेस्कर। अंग्रेजों द्वारा प्रतिबंधित पुस्तक देशेर कथा तथा तिल के मुकदमा के लेखक कौन हैं? A Sakharam Ganesh Devaskar, B Radha Krishna, C Shri Krishna, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए सखाराम गणेश देवस्कर। निम्नलिखित में से कौन हिंदी भाषा साहित्य के स्तंभ के रूप में याद किए जाते हैं? A father doctor Camille Bulcke, B Kedarnath Sahu, C doctor Manmasih Mundu, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है A father doctor Camille Bulcke. Bible का हिंदी में सर्वप्रथम अनुवाद किसने किया? A doctor Manmasih Mundu, B Radhakrishna, C Sakharam Ganesh Devaskar, D father doctor Camille Bulcke. सही जवाब है D father doctor Camille Bulcke. Father doctor Camille Bulcke के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ए अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश इनकी एक लोकप्रिय कृति है। बी संत जेवियर कॉलेज रांची के वे हिंदी के विभागाध्यक्ष रहे। सी लेखन के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए भारत सरकार ने पद्म भूषण से उन्हें अलंकृत किया। डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है डी उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन ऐसे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने मुंडारी का शब्दकोश मुंडारी डूड कोढ़ारी तैयार किया? A doctor Manmasih Mundu, B father doctor Camille Bulcke, C Samir Kerketta, D Bulu Imam.
सही जवाब है ए डॉक्टर मनमसीह मुंडू। संक्षिप्त मुंडारी व्याकरण एवं मुंडारी अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश की रचना किसने की? A Wuhan Chudevid, B doctor Manmasih Mundu, C Mukund Nayak, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी डॉक्टर मनमसीह मुंडू। मुंडारी भाषा एवं साहित्य के लिए वर्ष 1999 का साहित्य अकादमी पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया? A father doctor Kamil Bulke, B Lalit Mohan Rai, C doctor Manmasih Mundu, D sister Nirmala. सही जवाब है सी डॉक्टर मनमसीह मुंडू। संथाली भाषा के श्याम बेसरा को उनकी कृति मारोम के लिए किस वर्ष साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया? ए 2016, बी 2017, सी 2018, डी 2019। सही जवाब है सी 2018। झारखंड के सिमडेगा में जन्मे हिंदी के चर्चित लेखक अनुज लुगुन को उनके किस काव्य के लिए वर्ष 2019 का युवा साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया? ए बाघ और सुगना मुंडा की बेटी, बी उलगुलान की औरतें, सी अघोषित उलगुलान, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए बाघ और सुगना मुंडा की बेटी। महाश्वेता देवी द्वारा रचित साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत ऐतिहासिक उपन्यास आरण्येर अधिकार किसके जीवन पर आधारित है? A Tilka Manjhi, B Sidho Kanhu, C Birsa Munda, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है सी बिरसा मुंडा। घने अंधकार की ओर नामक पुस्तक किसने लिखा है? A Ramchandra, B Gopal Das Munjal, C Radhakrishna, D Dineshwar Prasad. सही जवाब है बी गोपाल दास मुंजाल। महाराजा मदरा मुंडा श्रुतिनाटक के रचनाकार हैं। A Radha Krishna, B Giridhari Ram Gonjhu, C Balendu Shekhar Tiwari, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है बी गिरिधारी राम गौंझू। डॉक्टर द्वारिका द्वारा रचित उपन्यास है ए पहिए, बी अंकुश, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं।
सही जवाब है सी, ए और बी दोनों। किस कृति के लिए डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी को राधा कृष्ण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ए. जंगल तंत्रम, बी. आदमखोर, सी. दर्पण झुट न बोले, डी. कजरी। सही जवाब है ए. जंगल तंत्रम। क्रांति साहित्य के अमर साहित्यकार सर्वाराम गणेश देवस्कर का जन्म कहाँ हुआ था? A. Deoghar, B. Palamu, C. Ranchi, D. Hazaribagh. सही जवाब है A. Deoghar. Doctor father Kamil Bulcke की अमर कृति कौन सी है? ए. अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश, बी. मानस कौमुदी, सी. रामकथा और तुलसी, डी. उपरोक्त सभी। सही जवाब है डी. उपरोक्त सभी। प्रोफेसर शिवनंदन प्रसाद की रचना कौन सी है? ए. आदि अनादि इत्यादि, बी. काल की पुराण, सी. गुनाह, डी. उपरोक्त सभी। सही जवाब है डी. उपरोक्त सभी। ईश्वर प्रसाद बड़ाइक की रचना कौन सी है? ए. चित्रकार, बी. पहिए, सी. पंचतंत्र, डी. रंजना। सही जवाब है ए. चित्रकार। डॉक्टर सिद्धनाथ प्रसाद किस प्रकार की रचना लिखते थे? ए. व्यंग्य, बी. साहित्य, सी. उपन्यास, डी. नाटक। सही जवाब है डी. नाटक। विद्याभूषण की निम्न में से कौन कृति है? ए. अतिपूर्वा, बी. सीढ़ियों पर धूप, सी. मन एक जंगल है, डी. उपरोक्त सभी। सही जवाब है डी. उपरोक्त सभी। The linguistic survey of India पुस्तक के लेखक कौन हैं? A. George Abraham Grierson, B. Camille Bulcke, C. Father Gossner, D. James Cooper. सही जवाब है A. George Abraham Grierson. George Abraham Grierson ने नागपुरी को किस भाषा की उपबोली बताया है? A. Kurukh, B. Maithili, C. Bengali, D. Bhojpuri.
सही जवाब है डी भोजपुरी। निम्न में से किसे नागपुरी का प्रथम कवि माना जाता है? A Hanuman Singh, B Raghunath Nripati, C Jai Govind, D Barjuram. सही जवाब है बी रघुनाथ नृपति। महंत घासी किस भाषा के लेखक थे? A Nagpuri, B Santhali, C Kurukh, D Malto. सही जवाब है ए नागपुरी। नागपुरी का प्रथम व्याकरण notes on the Gawari dialect of Lohardaga के लेखक कौन थे? A BP Kesari, B Kali Kumar Suman, C Conrad Bookout, D E H Whitley. सही जवाब है डी ई एच व्हिटली। निम्न में से कौन सी बेनीराम महथा की रचना है? A Nagvanshavali, B Nal Charitra, C Kanti, D Maharaja Madra Munda. सही जवाब है ए नागवंशावली। नागपुरी फाग शतक, लाल रंजना एवं झूमर के रचनाकार कौन हैं? A Dhaniram Bakshi, B B P Kesari, C Giridhari Ram Gojhu, D Ghasiram. सही जवाब है डी घासीराम। कोराम्बे उपाख्यान के रचनाकार कौन हैं? A Prafull Kumar Rai, B Dr Shravan Kumar Goswami, C Ghasiram, D Drigpal Ram Devdhariya. सही जवाब है डी दृगपाल राम देवधरिया। निम्न में से कौन सी धनीराम बख्शी की रचना है? ए फोगली बुढ़िया कर कहानी, बी नल चरित्र, सी लंका कांड, डी उषा हरण। सही जवाब है ए फोगली बुढ़िया कर कहानी। Grammar of the Nagpuriya Sadani language के रचनाकार कौन हैं? A A W Michael, B E H Whitley, C Father Gosscher, D Conrad Bookout. सही जवाब है डी कॉनरोड बुकआउट। निम्न में से कौन सा बीपी केसरी का लघु नाटक है? A Thakur Vishwanath Shahi, B Nalcharitra, C Jhumar, D Ushaharan.
सही जवाब है ए ठाकुर विश्वनाथ शाही। मरंग गोमके जयपाल सिंह के रचनाकार कौन हैं? A Prafull Kumar Rai, B Kali Kumar Suman, C Giridhari Ram Gonjhu, D Dhaniram Bakshi. सही जवाब है सी गिरिधारी राम गोंझू। निम्न में से कौन सी नईमुद्दीन मिरवाहा की रचना है? ए मेंजुर पॉय, बी काका कर कहानी, सी सोनजदूर, डी तेतर की छाह। सही जवाब है ए मेंजुर पॉइक। खंखड़ी रूगड़ा के रचनाकार कौन हैं? A Beniram Mehta, B Ghasiram, C Kali Kumar Suman, D Naimuddin Mirdaha. सही जवाब है सी काली कुमार सुमन। नागपुरी भाषा में महाभारत के लेखक कौन हैं? A doctor Shravan Kumar Goswami, B Kanchan, C Ghasiram, D B P Kesari. सही जवाब है बी कंचन। खोरठा भाषा के संबंध में किसने लिखा है कि यह भारत की प्राचीनतम लिपि खरोष्ठी से संबंधित है? A B P Kesari, B Keshav Kumar, C A K Jha, D Prafull Kumar Rai. सही जवाब है सी ए के झा। भुवनेश्वर दत्त शर्मा किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक थे? A Khortha, B Nagpuri, C Panchpargania, D Kurukh. सही जवाब है ए खोरठा। खोरठा भाषा में लिखित मेघदूत के लेखक कौन हैं? A B P Kesari, B Bhubaneswar Dutt Sharma, C Srinivas Panuri, D Keshav Kumar. सही जवाब है सी श्रीनिवास पानुरी। प्रथम खोरठा पत्रिका मातृभाषा का प्रकाशन किसने किया था? A Srinivas Panuri, B A K Jha, C Vinod Kumar, D Phoolchand Mahato. सही जवाब है ए श्रीनिवास पानुरी। निम्न में से कौन सा गजाधर महतो का कहानी संग्रह है? ए बाल किरण, बी पुटुस फूल, सी दिव्य ज्योति, डी तितकी। सही जवाब है बी पुटुस फूल।
पथिया डोंगल मछुआ के लेखक कौन हैं? A Sukumar, B Shivnath Pramanik, C Ramanika Gupta, D Santosh Kumar Mahtalle. सही जवाब है डी संतोष कुमार महतल्ले। निम्न में से कौन सी पुस्तक धनपत महतो द्वारा लिखित है? ए बिरसा भगवान, बी रूसल पुटुस, सी बोनेक बोल, डी एक टोकी फूल। सही जवाब है ए बिरसा भगवान। लुआठी नामक खोरठा भाषा की पत्रिका का प्रकाशन किसने करवाया था? A Ramanika Gupta, B Giridhari Goswami, C Phoolchand Mahto, D Vinod Kumar. सही जवाब है बी गिरिधारी गोस्वामी। अनिल कुमार गोस्वामी के संपादन में किस द्विमासिक पत्रिका का आरंभ हुआ? ए सोंधमाटी, बी बोनेक बोल, सी मातृभाषा, डी सहिया। सही जवाब है डी सहिया। जिनगिक टोह नामक उपन्यास की रचना किसने की थी? A Phoolchand Mahto, B Chitranjan Mahto, C Kanchan Mahto, D Sukhdev Mahto. सही जवाब है बी चितरंजन महतो। मेकामेकी ने मेटामाट पुस्तक के लेखक कौन हैं? A Chitranjan Mahto, B Shivnath Pramanik, C A K Jha, D Srinivas Panuri. सही जवाब है सी ए के झा।